group theory के इस कोर्स सीरीज पर हम बात कर चुके हैं symmetry element, symmetry operation, postulate of group theory, matrix representation और रिप्रेजेंटेशन पर reducible representation के बारे में भी डिस्कस कर चुके हैं। group theory के प्लेलिस्ट पर जाकर आप वो वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो पर हम बात करेंगे Irrudicble representation, इसके बारे में फुल एक्सप्लेनेशन के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे कि इसका रूल्स क्या होते हैं, ये सब के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Hello friends, welcomes all of you to my YouTube channel Yogesh chemistry, myself Yogesh Sahu. तो देखते हैं इसके बारे में। जो Irrudicble representation, जिसको बाद में कैरेक्टर के नाम से भी जानते हैं, कैसे बोलते हैं इसको कैरेक्टर देखेंगे और character table कैसे ड्रॉ करना है, ये सब के बारे में यहाँ पर बात होने वाला है। ठीक, तो ये होता क्या है Irrudicble representation? तो ये क्या होता है, एक ऐसा रिप्रेजेंटेशन जो लोअर डायमेंशन में होता है और उसको आगे और रिड्यूस नहीं किया जा सकता, फर्दर इसको रिड्यूस नहीं कर सकते हैं, तो इसको हम Irrudicble representation के नाम से जानते हैं और इसको हम डिनोट करते हैं लैम्डा सी। ये सिंबल देख रहे हैं, इसी सिंबल से इसको डिनोट किया जाता है, जिसको लैम्डा के नाम से जानते हैं। और बोला जा सकता है matrix representation में अपर लेफ्ट से लोअर राइट के एडिशन को कैरेक्टर के नाम से जानते हैं। जैसे कि reducible representation में जो देखे थे पर्टिकुलर, उसी को ही कैरेक्टर के नाम से जाना जाता है। जैसे कि ये अपर लेफ्ट से लोअर राइट की तरफ डायगोनल में बढ़ते हैं तो इसका जो सम होता है उसी सम को हम कैरेक्टर के नाम से जानते हैं और इसको काई से डिनोट किया जाता है। काई का सिंबल देख लीजिए आप किस टाइप से रहता है, इसको काई बोला जाता है, तो इससे इसको डिनोट किया जाता है। और Irrudicble representation को डिटरमाइन करने के लिए हमें GOT का हेल्प लेना पड़ेगा। GOT क्या होता है ये देखते हैं, बात करते हैं, क्योंकि GOT के रूल के बगैर इसको हम डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। तो GOT क्या होता है, तो GOT के लिए इसका फुल फॉर्म जैसे कि ग्रेट या ग्रैंड बोल सकते हैं, ग्रेट orthogonality थ्योरम या तो grand orthogonality थ्योरम भी बोल सकते हैं। शॉर्ट फॉर्म में GOT बोल दिया जाता है। ठीक, तो इसका जो रूल है, ये रूल देखिएगा, अच्छा से याद रखिएगा इसको, क्योंकि ये आगे बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है character table बनाने के लिए। तो ये फार्मूला है, कुछ इस टाइप से होता है फार्मूला, और ये फार्मूला क्या होता है ये देखते हैं। तो समेशन are और ये टाउ टाउ आई और आर एम एन, फिर टाउ जे आर, फिर ये asterisk M dash N dash, फिर ये हो जाएगा H by under root L I L J, फिर यहाँ पर देखते हैं तो del I J del M M dash और डेल एन एन डैश, इस टाइप से इसका जो फार्मूला होता है। ठीक, अब ये जो सिंबल है यहाँ पर, ये सब क्या है इसके बारे में देखते हैं। ठीक, तो एन एन डैश कॉलम, जैसे कि जो character table बनाते हैं वहाँ पर जो कॉलम लेते हैं वो एन एन डैश होगा। जैसे कि यहाँ पर ई है या C2 है या सिग्मा है, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, यहाँ पर एन बोल रहे हैं, एन एन डैश बोल रहे हैं, इस टाइप से इसको डिनोट करेंगे। ठीक, ध्यान में रखिएगा ये सब चीज़ को, एन एन डैश। ठीक, एम एम डैश ये क्या होगा, ये रो होगा, ये रो में बात करेंगे तो एम एम डैश हो जाएगा। और एन एन डैश ये जो टेबल के अंदर में ये जो वैल्यू रहता है ना उसके बारे में बात किया जा रहा है, N N dash M M dash के बारे में। और आई जे जो होता है, आप देखे होंगे कि जैसे कि character table हम फॉर्म करते हैं, ये character table फॉर्म करते हैं तो यहाँ पर जैसे कि टाउ 1 टाउ 2 इस सॉरी लैम्डा 1 लैम्डा 2 करके मैं लिखा हुआ था, इसको हम बाद में एक सिंबल देते हैं, मूलिकन सिंबल। यहाँ पर सिंबल देते हैं उसको, एक नेमिंग देते हैं, उसको बोला जाता है मूलिकन सिंबल। तो उसी मूलिकन सिंबल को ही आई जे करके यहाँ पर डिनोट किया गया है। ठीक, आई मूलिकन सिंबल जैसे कि A1 A2 लिखा हुआ आप देखे होंगे, उसी को यहाँ पर आई जे करके डिनोट किया गया है। ठीक, आर जो है सिमेट्री ऑपरेशन है। सिमेट्री ऑपरेशन में जैसे कि आइडेंटिटी या rotational axis, reflection, mirror plane, ये सब के बारे में आर बताएगा। ठीक, ये जो लैम्डा आई लैम्डा जे है, ये Irrudicble representation का आइथ एवं जेथ का पॉइंट ग्रुप में क्या शो होता है उसको बता रहा है। Irrudicble representation को बताएगा lambda I lambda J ith और जे के रेस्पेक्ट में उन जो पॉइंट ग्रुप में रहने वाला है। ठीक ठीक, और lambda I R M N कर देते हैं, जैसे कि ये वाला टर्म पूरा का पूरा टर्म, तो ये कहला बताएगा आइथ Irrudicble representation का सिमेट्री ऑपरेशन जो कि आर है से corresponding M nth matrix element. ठीक, जो उसके अंदर एलिमेंट है वो सभी के बारे में बताने वाला है। ठीक, और एच जो है यहाँ पर एच अपने को ऑर्डर, जो ग्रुप का ऑर्डर है उसके बारे में बताएगा। जहाँ जैसे कि यहाँ पर जो एच देख रहे हैं वो अपने को ग्रुप का ऑर्डर बताएगा। L I L J symmetry operation का डायमेंशन बताएगा। डायमेंशन जो कि आपको पता है, या तो ए रहेगा या बी रहेगा या ई रहेगा, टी रहेगा, इस टाइप से जो डायमेंशन रहने वाला है उसको बताएगा। और यहाँ पर जो डेल देख रहे हैं इसको रोनेकर डेल्टा के नाम से जानते हैं। ठीक, तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में, ये फार्मूला के बारे में। फार्मूला याद रखिएगा क्या होता है। यहाँ पर देख लीजिए, एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। Lambda I R M N रहेगा यहाँ पर, फिर उसी का कंजुगेट लेंगे, lambda J R conjugate M N dash. ठीक, एम एन है यहाँ पर, डिफरेंट डिफरेंट है, जबकि इधर देखते हैं तो सेम सेम है। ठीक, M M dash N N dash और यहाँ पर आई जे। ठीक, तो इस टाइप से इसका फॉर्मूला है और इसी फार्मूला का आगे यूज करेंगे। ठीक, ये जो ग्रेट या grand orthogonality थ्योरम में ये जो डेल्टा देखे, उस डेल्टा का कुछ प्रॉपर्टीज़ है, इसी प्रॉपर्टीज़ पर आगे हम बात करेंगे फिर से, और इस पर बेस क्वेश्चन डायरेक्टली उठाकर भी पूछा जाता है। तो क्या होता है ये देखते हैं। तो ये डेल I जे, डेल्टा जो आई जे रो नेकर जो डेल्टा बोल रहे थे आई जे है, इसका वैल्यू क्या क्या होने वाला है। अगर आई लेते हैं, सॉरी आई बोलता हूँ, अगर आई बराबर जे होता है, दोनों आपस में बराबर है, तो इसका वैल्यू क्या रहेगा, डेल्टा आई जे का वैल्यू 1 रहेगा। ठीक, अगर ये दोनों आपस में बराबर नहीं है, सेम वैल्यू नहीं है, तो वहाँ पर डेल्टा का वैल्यू, डेल I जे का वैल्यू 0 हो जाएगा। ठीक, अगर सेम है तो 1, अगर डिफरेंट है, सेम नहीं है तो 0 ले लेना है। ठीक, सब में वैसा ही है, अगर एम एम डैश सेम है तो 1, और अगर सेम नहीं है तो 0। ठीक, अगर यहाँ पर भी देखते हैं सेम है तो 1, और अगर सेम नहीं है तो 0 लेना है। ठीक, इसी टाइप से इसका वैल्यू चलने वाला है, किसका, रो नेकर डेल्टा का वैल्यू, चाहे आई जे हो, चाहे एम एम डैश हो, चाहे एन एन डैश। तो इसमें देखते हैं GOT में मैट्रिक्स एलिमेंट को रियल मानकर चला जाता है। जो ग्रेट ऑर्थोगोनलिटी थ्योरम है उसमें जो मैट्रिक्स एलिमेंट लेंगे वो सब को रियल मानते हुए चलते हैं, कोई भी इमेजिनरी वैल्यू है इस टाइप से नहीं माना जाता, सभी वैल्यू को रियल मान लेते हैं और रियल मानकर चलते हैं। ठीक, तो यहाँ पर जो कंजुगेटेड फॉर्म देखे थे फार्मूला में, और लेमडा जे और आर को कंजुगेट लिए थे एम एन डैश, तो वो उसको कंजुगेट को सीधा सीधा हटाकर हम क्या कर देते हैं, रियल फॉर्म में ले लेते हैं। रियल फॉर्म में लेते हैं तो ये लेमडा जे और ये कंजुगेट को हटाकर सीधा सीधा क्या लेंगे, उसी ऑपरेशन को ले लेंगे R M dash N dash. ठीक, कंजुगेट को हटाकर सीधा सीधा क्या लेना है, जो कि रियल है उसी को ही ले लेना है। तो इससे अपने को 3 केस मिल जाता है, 3 केस बनता है। और 3 केस क्या क्या है, जो कि डायरेक्टली यहीं से क्वेश्चन उठाकर पूछा जाता है। क्या होता है, for two different irreducible representation but matrix are identical. ठीक, मैट्रिक्स यदि आइडेंटिकल है लेकिन डिफरेंट irreducible representation है तो उस कंडीशन में क्या होगा देखेंगे। ठीक, तो डिफरेंट irreducible representation है, जो कि मैं बोला था आई जे क्या बता रहा है आपको, irreducible representation, जो कि मूलिकन सिंबल बोला था ना। तो आई और जे डिफरेंट है, ये डिफरेंट irreducible representation हो गया, लेकिन मैट्रिक्स एलिमेंट जो कि ये क्या बताता है आपको, कॉलम के बारे में बताएगा और ये रो के बारे में बता रहा है। ठीक, तो उस कंडीशन में देखते हैं यहाँ पर, इधर मैट्रिक्स तो आइडेंटिकल है, ये आइडेंटिकल हो गया, लेकिन ये डिफरेंट है irreducible representation. तो उस कंडीशन में del I j is equal to क्या हो जाएगा, जब डिफरेंट रहेगा तो 0, ठीक, और जब ये सेम रहता है तो 1, तो ये दोनों क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, 1 हो जाएगा और ये हो जाएगा डिफरेंट। ठीक, फार्मूला पर जाएंगे तो ये सब आपस में मल्टीप्लिकेशन में रहता है, तो टोटल एक वैल्यू 0 होने पर सभी वैल्यू क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। ठीक, तो ये इधर ये राइट साइड का टर्म है वो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। तो ये जैसे कि ये लेते हैं तो ये क्या हो जाता है, 0 हो जाता है। ठीक, दूसरा कंडीशन, जब Irrudicble representation सेम है, दोनों आइडेंटिकल है, लेकिन मैट्रिक्स डिफरेंट है उसका, ठीक, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, आई और जे बराबर होगा, लेकिन ये दोनों आपस में बराबर नहीं हैं। तो देखिए आपस में जब ये बराबर होता है तो एक, और जब डिफरेंट होता है तो जीरो। फिर से अगर ये सब आपस में मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में रहते हैं तो ये फिर से क्या हो जाएगा, जीरो, राइट साइड फिर से जीरो हो जाएगा। तो इसको इस टाइप से लिखा जा सकता है, ठीक। ध्यान में रखिएगा यहाँ पर क्या क्या लिखा गया है, एम एन एम एन, ठीक। यहाँ पर देखते हैं तो फिर से ये आई बराबर जे है, मतलब जे को हम आई लिख सकते हैं, ठीक, जे को आई लिखा जा सकता है। यहाँ पर आई और जे करके है क्योंकि ये डिफरेंट फॉर्म में डिफरेंट है, ठीक। यहाँ पर आई को जे लिखा जा सकता है या जे को आई लिखा जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए ये भी आई लिखा है और ये भी आई ही लिखा हुआ है, ठीक। तो इस प्रकार से आपको घुमा कर पूछा जाएगा, थोड़ा थोड़ा डिफरेंट रहता है लेकिन आपको उसको समझना पड़ेगा कि क्या पूछा जा रहा है। अगर दोनों आइडेंटिकल है तो उस कंडीशन में आई बराबर जे, एम एम डैश बराबर और एन एन डैश के बराबर हो जाएगा, ठीक। सब आपस में बराबर हो जाएंगे, मतलब सभी का वैल्यू क्या होगा, अब एक हो जाएगा, ठीक। एक हो जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए आई जे के बराबर है तो यहाँ पर आई जे के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको स्क्वायर लिख सकते हैं क्योंकि एम को एम डैश लिख सकते हैं, एम डैश को एम लिख सकते हैं, एन को एन डैश या एन डैश को एन लिखा जा सकता है, ठीक। मैं मान लेता हूँ डैश वाला को एम लिख दिया हूँ, एम डैश को एम और एन डैश को एन लिख दिया हूँ, तो उस कंडीशन में सभी बराबर होने के कारण से ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। उसी टाइप से इधर देखेंगे h by under root L I L J था, अंडर रूट फीस क्या हो जाएगी, आपस में एल आई को एल जे लिख, एल जे को एल आई लिखा जा सकता है, स्क्वायर करने के कारण से हटाने पर ये एच बाई एल आई हो जाएगा, ठीक। सॉल्व करने पर इस टाइप से अपने को मिल जाएगा जब बोथ आइडेंटिकल है, दोनों Irrudicble representation और matrix representation जब बराबर है, आइडेंटिकल है, तब के कंडीशन में, ठीक। यहाँ से क्वेश्चन उठाया गया है तो याद रखिएगा, ठीक। आगे बढ़ने से पहले इसका पोस्टुलेट या रूल देखने से पहले कुछ टर्म्स हैं जिसके बारे में अपने को समझ लेना ज़रूरी है, ताकि ये आगे यूज अगर होता है तो अपने को इजीली समझ में क्या बोला जा रहा है, ठीक। यहाँ पर कुछ टर्म ऐसा आता है, क्लास, ऑर्डर, इस टाइप से कुछ टर्म मिलने वाला है। ये क्या होता है, तो क्लास किसको बोलते हैं, किसी पॉइंट ग्रुप में प्रेजेंट डिफरेंट टाइप का सिमेट्री ऑपरेशन जो होगा उसको हम क्लास के नाम से जानेंगे। कोई भी पॉइंट ग्रुप में प्रेजेंट डिफरेंट टाइप का सिमेट्री ऑपरेशन, जो अलग टाइप का सिमेट्री ऑपरेशन है उसको हम एक एक क्लास के नाम से जानेंगे, ठीक। ऑर्डर किसको बोलेंगे? पॉइंट ग्रुप में प्रेजेंट टोटल सिमेट्री ऑपरेशन, जितना भी सिमेट्री ऑपरेशन है सभी का समेशन, सभी का योग क्या कहलाता है? ऑर्डर कहलाता है, ठीक। अब ध्यान में ये रखिएगा, ऑर्डर हमेशा बड़ा होगा किससे? क्लास से। या तो क्लास के बराबर हो सकता है या तो हमेशा क्लास से बड़ा होगा, कभी भी छोटा नहीं होगा, क्योंकि क्लास के अंदर से ही ऑर्डर को निकाला जाता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे क्लियर हो जाएगा ये। जैसे कि C4 भी एक पॉइंट ग्रुप लिया हूँ मैं, तो इसमें कितने टाइप से ऑपरेशन हो सकते हैं ये देखते हैं, ठीक। तो इसमें एक तो आइडेंटिटी होगा, एक C4 होगा, C4 2 जाते हैं जिसको C4 2 को हम C2 लिख सकते हैं, ठीक। आप ये सब चीज़ देख चुके हैं पहले। C4 3 हो जाएगा, 2 सिग्मा भी होगा और 2 सिग्मा D होगा, ठीक। इस टाइप से इसका सिमेट्री ऑपरेशन होता है, ठीक। तो यहाँ से हम क्लास के बारे में बोलते हैं, तो क्लास कितना होगा, तो एक ई क्लास हो जाएगा, एक C4 class हो जाएगा और C4 3 एक क्लास होगा इसके लिए, सॉरी C4 C4 C4, एक मिनट, यहाँ पर जो ई इसके लिए क्लास होगा और C4 और C4, यहाँ पर C4 C4 है, एक क्लास ये बनाएगा, ठीक। जो ऑर्डर में है उसी को ही देखते हुए चलना है, C4 order C4 order, ठीक। तो ये दोनों एक ही क्लास में आएगा, ठीक। और ये जो C4 2 मतलब C2 जो मिला है वो एक अलग क्लास बनाएगा, ठीक। और एक सिग्मा भी क्लास बनाएगा और सिग्मा डी एक क्लास बनाएगा। तो टोटल यहाँ पर देखते हैं तो 1 2 3, सॉरी 1 2, ये 1 2 3 4 और 5, 5 यहाँ पर क्लास मिलने वाला है। और जबकि ऑर्डर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं तो एक यहाँ से है, 2, ये 3, ये 4 और 4 यहाँ पर 2 है, 4 2 6 और 6 2 8, यहाँ पर टोटल 8 ऑपरेशन हो रहा है। ऑपरेशन तो यहाँ पर इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, 8 ऑर्डर में रहेगा, ठीक। इस प्रकार से अपने को क्लास और ऑर्डर के बारे में जानकारी लेना है, ठीक। जितना भी ऑपरेशन है सबका योग ऑर्डर बताएगा, ठीक। और जितने डिफरेंट टाइप से हैं वो आपको क्लास के बारे में जानकारी देगा। एक और टर्म आता है डायमेंशन, ठीक। डायमेंशन क्या होता है, तो जो ई कॉलम है, ई कॉलम मतलब जो आइडेंटिटी character table पर हम बात करेंगे तो जो आइडेंटिटी वाला कॉलम होता है, जो खड़ी कॉलम में प्रेजेंट वैल्यू, जो भी प्रेजेंट वैल्यू है, जैसे कि वहाँ पर जनरली आपको यहाँ पर तो माइनस नहीं होता है, 1 मिलेगा या तो 2 मिलेगा या तो 3 मिल सकता है, ठीक, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो जो वैल्यू मिलता है अपने को 1 2 3, उसी को ही हम डायमेंशन के नाम से जानते हैं। या तो मुलिकन सिंबल से भी इस डायमेंशन को बताया जा सकता है। मुलिकन सिंबल में जैसे कि ए बी ई और टी, ठीक, वही है 1 2 3, तो इससे भी अपने को डायमेंशन के बारे में जानकारी मिल जाता है, ठीक। तो ए बी अगर रहता है तो 1 लेता है, ई रहता है तो 2 लिया जाता है, टी रहता है तो 3 लिया जाता है। इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे मुलिकन सिंबल के बारे में डिटेल से।
तो इस टाइप से ये जो रहता है उसको डायमेंशन बोलते हैं आइडेंटिटी कॉलम में, और ये क्लास ऑर्डर, ठीक। तो जो इसका Irrudicble representation का जो प्रॉपर्टीज़ या रूल के बारे में बात करते हैं, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। वीडियो लेंदी हो जाएगा अगर इसमें बात करूंगा तो बहुत लंबा हो जाने वाला है, इसलिए इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.